आईरवेज में सब समाधान है और मैं आप चाहूँगा कि मैं जो आपको पांच चार बाते बताऊँगा वो आपके लिए नहीं है पूरे भारत के लिए हैं क्योंकि किसी को भी कभी भी हार्ट अड़ाइक पढ़ जाता है तो मैं चाहूँगा जो मैं बोल रहा हूँ वो आप सब लोग रिकॉर्ड करो और फिर उस चीज को दुनिया तक पहुचाओ कि फटा फट अगर हार्ट अड़ाइक पढ़ जाए तो क्या करना है बीपी बढ़ जाए तो क्या करना है शूगर बढ़ जाए तो क्या करना है हॉस्पिटल जाने की जुरुत ही नहीं पढ़ेगी मै आपको बताना चाहूंगा अगर किसी को खड़े हाट अड़ेक पढ़ जाए तो सबसे पहले क्या करना है जब भी किसी को हाट अड़ेक पढ़े तो हाट अड़ेक इलक्षन क्या है छाती में एकदम दर्द होगी एकदम खिचाव आएगा किसी एक बाजू में दर्द हो सकती है मुँ में खिचाव आ सकता है और एकदम पूरा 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 प्रेशर तो जैसे हाट अड़ेक पढ़े सबसे पहले व्यक्ति को ऐसे बिठा देना है कुरसी पे नहीं मेच पे नहीं क्योंकि गिर सकता है व्यक्ति तो सबसे वहले क्या गरना है हाट सेफ पोजीशन ये है इसमें ऐसे बिठा देना है जिसको भी हाट अड़ेक पढ़े है उसके बाद फटा फट हम सब के घर में एक छोटी सी चीज होती है बड़ी बहुमूली है और ये है अदरक इमेडियेटली इतना बड़ा अदरक का टुकड़ा आपने उसको बोलना है कि आपने इसको चबाना शूब कर देना है इतना चबाना है कि आखों से पानी आ गए दो से पांच मिनद में आखों से पानी आ जाएगा समझो आपकी ब्लॉकेज बच गई सिधार, सुकला, के-के आप सब जानते हो वो लोग हॉस्पिटल तक नहीं पहुच पाए क्योंकि उनको हाट अड़ा और प्रॉबलम हो गई तो सबसे पहले हाट से पोजिशन फिर आपने खिलाना है अदरक उसके वाल आप हॉस्पिटल ले जाओ वैसी बच चुका होगा हो क्योंकि इमिडियेटली बॉडी में नाइट्रिक ऑक्साइड का प्रॉडक्शन बढ़ जाएगा और आपका वैसो डाइलेशन होकर नसे खुल जाएगी तो ब्लॉकेज आपकी दूर हो जाएगी और आप बच जाएगे और हॉस्पिटल वाले आपसे सवा लाग, देड़ लाग, दो लाग स्कंट के नाम पे नहीं लूट पाएगे ठीक है सेकेंड पॉइंट कभी भी खड़े पैर किसी को शुगर बढ़ जाती है एकदम शुगर चार सो आ जाती है पास सो आ जाती हम घबरा जाती है एकदम बीपी ही हो जाता है या जितने लोगों के किड़नी फेल है उनका किड़नी बढ़ जाता है और वो डर जाते है तो क्या करना है आपने एक परात लेनी है परात लेनी है और थोड़े से करेले और थोड़े से नीम के पत्ते उनको चौप चौप करके ना बिल्कुल मैश करके मिक्सी में मिक्सी में घुमाके उसको आपने उस परात में डालके थोड़ा पानी डाल देना है और उसके उपर ख आपकी जीव पर करेले और नीम का टेस्ट आ जाएगा 10 मिनट के अंदर मैक्सिमम 10 मिनट में बहुत जादा होगा तो 15 मिनट में और आप चेक करोगे 15 मिनट बार आपकी शुकर नॉर्मल है आपका बीपी नॉर्मल है आपका करिटन अगले दिन तक नॉर्मल आ जाएगा और हम लोग हॉस्पिटल में जाके जो इंसुलिन शुरू हो जाती है और हमारे को जिंदगी पर बोलायता है आपको शुकर की दवाई चलेगी बीपी की दवाई चलेगी उससे हम बच जाएगे तो यह हो गया हमारा सेकंड पॉइंट अब तीसरा पॉइंट आपके घर में कई लोगों को शुकर होगी कई लोगों को बीपी होगा कई लोगों को जोडों का दर्द होगा कई लोगों की लीवर प्राबलम होगी कई लोगों की किटनी प्राबलम होगी तो मैं एक जो तरीका बता रहा हूँ, अगर आप सब अपनाओगे, तो कभी जिसको है उसकी तो ठीक हो जाएगी, और जिसको नहीं है उसको कभी होगी नी, तो करना क्या है आज के बाद जब भी खाना खाना है जब भी खाना खाना है दो प्लेट में खाना है प्लेट वन प्लेट टू प्लेट वन में वो होना चीए जो प्रकरती से आता है नैचुरल यानि कि फ्रूट्स सैलेड या फिर जूस या नारियल पानी जो नैचुरल है वो कितना खाना है आपके वजन के हिसाब से सुबह नाश्टे में जितना आपका वजन है गुणा 10 कर लो यानि कि अगर आप 60 किलो के हो तो 600 ग्राम, 70 किलो के तो 700 ग्राम, 80 किलो के तो 800 ग्राम, जो 50 किलो के हैं 500 ग्राम, तो fruits खाने है सीजन के जो कल बिंदरा सर भी बगा रहे जाना सीजन के जो की अपने इलाके में मिलते हो बाहर के स्बूच नहीं खाने तो पहले फ्लेट बन में वो खाना है उसके बाद फ्लेट टू में जो आपका दिल करें परोठे, कचोड़ी, पकोड़ा, टिक्की, समोसा, गोलगपपे घटूरे जो दिल करें को खाओ, लेकिन पहले क्या खाना है? अब आप लोग सोचोगे पेट बर जाएगा कैसे खाएंगे? नहीं होगा. तीन से साथ दिन लगेंगे, आप उतना ही खापाओगे जितना पहले खा रहे थे. तो ये आपने ध्यान रखा, तो आपने पहले ना 5 ग्राम सैलेड, खीरा, टमाटर, प्याज, बूली गाजर, जो आपको लगता है, आप वो खाओ. प्लेट वन में और प्लेट टू में जो आपको दिल करता है, रोटी, चावल, खिचडी, दाल, जो खाना है, खालो. ऐसे ही डिनर में, बस डिनर में एक काम करना है, कोशिश करो, सूरह डूगने से पहले खालो, बस. अगर पूरा भारत ये तीन नियम अपना ले, तो हमारे हजारो करोड का खर्चा बच जाएगा, हमारे बिल बच जाएगे, हमारे देश का पैसा बच जाएगा, हॉस्पिटलों में भीड जो है, वो बच जाएगी. तो ये आप कर करना है, छोटी-छोटी बाइट और चबा-चबा के खाना है, मूड खराब हो, गुस्टे में हो, लडाई में हो, उस दिन खाना, नहीं खाना, और हमारे गरो में क्या होता है, जरासा खालो, मेरी कसम लगे खालो, खाने से क्या नराज़गी, है ना, तो ये आपने ध्यान है, वो नहीं करना, इसके बाद, पूरे भारत में, जितने भी लोगों की किड्नी फेल है, लीवर फेल है, स्टेज फोर कैंसर है, जिनको बोला जाता है, कोई इलाज नहीं है, तो मैं आपके सामने इस स्टेज पर खड़े होके दावा करता हूँ, आप हमारे पास स्टेज पूर कैंसर का पेशेंट ले आओ, किड्नी फेल का पेशेंट ले आओ, लीवर फेल का पेशेंट ले आओ, सब ठीक होते हैं, लेकिन ठीक कौन करता है, जो व्यक्ति शीशे में नजर आता है, यानि कि शीशे में कौन नजर आता है, हमारी बाडी में ताकत है अपने आपको हील करने की तो हम ऐसी डाइट ऐसी जड़ी बूटियां ऐसा लाइट सैल बताते हैं कि बोड़ी स्वयं को खुदी हील कर लेती है एक चौथी बहुत जरूरी बार आप लोग सब हेल्थ इंशॉरंस करवाते हो आज के बाद ये वीडियो सारे देश के फेलानी है हमने आज के बाद आयूष कबरवाला है निदानम पूपिता मला मतलब दुनिया में जितने भी रोग हैं आपने जितने भी लोग बैठे हो आपके घर में जितने लोग हैं, किसी को कोई भी बिमारी है इलाज क्या बताया, सरवेशा नाम रोगा नाम निदानम कुपिता मला, मला सर रोगों का निदान, अपने अंदर के कुपित मल को निकाल दो यानि कि अंदर की गंदगी को निकाल दो, यानि कि टॉक्सिंस को निकाल दो, अब कैसे निकलेंगे बहुत सारे लोगों को गैस बनती है तेजाब बनता है कब जोती है एक मिड़ावें जब आज के बाद एक काम कर लोगे कभी गैस नी बनेगी कभी कबज नी बनेगी कभी तेजाब नी होगा सुबह सुबह उठते ही खाली पेट ऐसे बैठके अपने कमरे में ऐसे बैठके एक कप गरम गरम पानी पीना है उकरू बैठके ऐसे कभी लाइफ में गैस, तेजाब कभी बनेगी इस तरह बैठके आगे आगे उकरी खाब इस तरह बैठके गरम गरम पानी या हर्मर्टी या लेमन टी दूद वाली चाहे ने भी नहीं दूद वाली चाहे जहर है फिर सुन लो चाहे कमपनियों को वीडियो भेई देना दूद वली चाहिए जहर है जहर है जहर है फिक है इस तरह एक-एक घूट करके और पानी को चबाना है पानी को एक घूट को 32 बार मुँ में हिला कर फिर अंदर लेना है ये पानी अम्रित बन जाएगा क्योंकि मुँ में जो लार होती है ना वो mix होकर जब अंदर जाती है तो पूरी pipeline को साफ करती है पूरी food pipe पूरी intestine पूरा अमाश्य है सब clear हो जाता है तो आपने एक cup पानी को ऐसे 5-10 मिट पीने है जिस दिन आपने ऐसा करना शुरू कर दिया साथ दिन के अंदर आपका गैस तेजाब कब्ज एसडिटी सब problem solve इव बाद में घुटने चेंज कराते है रीडिकेंटी का operation कराते है और जो लेडी जो महिला इस तरह बैठके सुबह सुबह पानी पियेगी तो कभी periods की problem periods की pain कभी period answer लोग क्रैंस कड़ते है अनीजीनेस होती है परशान होते है वो सब ठीक हो जाए क्योंकि इसमें पूरी की जरूरी बात कि जब भी कभी बुखार हो बुखार मित्र है मित्र उसको कभी उतारना नहीं है करना क्या है एक गरम पानी की बाल्टी लेनी है 40-42 जिली temperature होना चीए उसमें इतने pound बोलो कुर्सी में बैठ जाओ और उसमें pound बोलो और हाथ में गरम गरम पानी उबलता हुआ चाही की तरह सिप सिप करके पियो आदे घंटे में जुकाम बुखार खासी आपका इमीडेटली वाइरस अपने आपी डियक्टिवेट हो जाता है हीट में वाइरस गनोट तो अगर आपको किसी को infection है अब यह मौसम चल रहा है बुखार जुकाम खासी घरों में हो रही है दवाईनी खानी बस शर्थ क्या है लंधन परम आज़्डम यानि कि तीन दिन उपवास करना है बस जब भी कभी बुखार हो जुकाम हो खासी हो लंधन परम आज़्डम यानि कि उपवास लंधन मतलब सॉलिड खाना निखाना हलका खाना नावियर पानी मौसमी का जूस य कि हम लोग अपने डॉक्टर